कशाफ़े दोस्तों हरेक रेशन जैहो तुलसी मार्ता की कार्टिक के महत्म की जैहो तो आज की कथा शुरू करते हैं नाराजी कहने लगी राजा पेठु कार्टिक की त्रोदसी से सुकला दुखते तक यम्राज को प्रिसंद करने के लिए दिपक जलाना चाहिए इससे अकाल करना चाहिए इस दिन तिल का तेल अपानमार्ग तथा दूरुबा आधी लगा कर इसनान करना चाहिए इसनान के पस्चार दक्षिन की और मुख करके अपसव्य होकर जल में तिल मिला में और तीन तिन अंजली से यमाय धरम्राज वित्यवे अंतकाई कालाई सर्भूताक्षा चित्र गुपताई मंत्रों दुवारा यम्राज का तरपन करें संद्याकाल भ्रहमा विश्मु दूर्गा के मंदिरों में दीपग जला में राष्ट को श्री लक्ष्मी जी का पूजन करें यदि कोई सस्त से मारा गया हो तो चतूर्दसी उसके निमित भी दीवदान करें इससे अक्षेफल प्राप्त होता है फिर कन्या भ्रहमचारी तथाता पश्वी को भुजन करां में इससे यम्पुरी को नर जाकर सिव लोग की प्राप्ति होती है गोशाला में दीपग जला में फिर लक्ष्मी जी की स्तूति करके उनको जगा में जिस प्रकार पती दिन पहले जालती है आम आउश्या के दिन में बालक व्रद तथा रोग्यों को छोड़कर अन्यव भुजन न करें सायकाल में लक्ष्मी जी का पूजन करके श्वयम भुजन करें घर को फूल माला आधी से सजाएं और तीप माला से सजाएं घर को सभी इस्तृत पूरिश नमीन मस्त धारन करें और समस्त रात्री को पूजन करें पूरे उल्लास से रात्री को देपक जलाना चाहिए इस रात्री को लक्ष्मी जी सब घरों में घूनती है तथा जो घर अधिक सुंदर लगता है रमनिया होता है उसमें बहुत दिनों तक निवास करती है एक पहर रात्री से सहरे पर घर का सब कुड़ा करकड सूप या पुराने पंखे पर रख कर भार फैंक देना चाहिए एसा कहने से धन धान्या से पूंड हैता है दूसरे दिन गोवर धन बनाकर बंतु बांधो सही पूजन करना ध्रामनों को भूजन करा में और समय भी नमी अन्र का भूजन करें भगवान स्री कृष्ण ने इंद्र का मान मर्दन करके गोवर्धन परवत का पूजन उसी दिन किया था सायकाल के समय गो तथा व्रक्ष बैल का पूजन करके उसने अपने तथा परिवार के भरान पोशन वा रक्षा के लिए राच्ना करें बली और उसकी पत्नी विध्यावली की मूर्ति बनाकर सायकाल के समय पूजन करना चाहिए दानादी करने वाला परिवार सदा सुखी रहता है तोस्तों यह थी आज की कथा तो कथा कुई विराम देते हैं वो लोग से किश्मगवान की जै कार्टी के महात्म की जै तुन से मया की जै